उत्तर परदेश में अगली साल होने वाले बिधान सभध चुनाव से पहले सिवपाल यादो और अखले सियादो की आपसी कलव फिर से सामने आ गई है प्रगतिशील समाजवादी पाटी के अध्यक सिवपाल सिंग यादो ने इस बार अखले सियादो और समाजवादी पाटी पर बड़ा हमला कर दिया है उन्होंने कारेकरम में पहुँचने के बाद उन्होंने बोला कि मैंने भी पांडव की तरह समान मांगा था लेकिन अब कौरों से इउध होगा इतावा में एक शोरूम का उद गाटन करने पहुचे सिवपाल ने कहा अब तो इउध ही होना है क्योंकि दोणना चारे और विभिस्म को कोई नहीं मार सकता था पांडव ने तो पांच गाउं मांगे थे और पूरा राज्य कवरों के लिए छोड़ दिया था उसी तरह मैंने भी अपने साथियों के लिए शम्मान मांगा था लेकिन अब मैं इंतजार करते करते ठक गया हूँ आज भी मैंने फोन किया था मैसेज किया था बात कर लो बात करना जरूरी है भाजपा को हटाना भी जरूरी है लेकिन अभी तक कोई बात नहीं हुई है इस कारेकरम में स्वीपाल यादों ने लखीमपूर हिंसा का बेजिकर किया उन्होंने कहा कि कल जब हम लखीमपूर जा रहे थे उस समय हमको भी हाउस में औरिश्ट कर लिया था मैंने पुलिस को चकमा दिया हम निकल भी गए लेकिन जैसे ही लखनव से निकले तो पुलिस को पता चल गया उन्होंने बैरिकेडिंग लगा कर हमेंगी रफतार कर लिया बीजेपी पर हमरा बोलते हैं उन्हें कहा के इंदुस्तान पर करजा बड़ा है हमारा देश आने के कारण शिपाल दूसरी पार्टियों से भी गड़ बंदन नहीं कर पा रहा है आला कि बताया जा रहा है कि गड़ बंदन को लेकर वह वैशी और उमप्रिकास राजभर्षे भी पात चल रही है आप देखना दिल्चस्प होगा कि आखिर कार चुनाव से पहले शिपा अरूद कर आखिर कार चुनाव से वाल नहीं कर दो कि अज़ अज़ा भी और प्रक्वार्टप्स पार्टियू नहीं कर दो कुछ में और दूskनाव और बंदन कर दो कर दो अबंदन के अच्छितं आज़ए्ट पूखर प्रिक्तश्ण पैस अवेक्तर यह पुंदन कर दो